आज Masala Kitchen में बन रहे हैं बूंदी के लड्डू, वो भी एक स्पेशल खास तरीके से खास जगह के। आज की जो रेसिपी है वो जयपुर की स्पेशल रेसिपी है। लड्डू हमने कई बार बनाए होंगे, खाए होंगे, पर इस टाइप के डार्क लड्डू खाए हैं कोई? आप सबको आसान खाना सिखाना मेरा मिशन है। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो भी फ्री में। ये है राजस्थान के दूध के लड्डू, क्योंकि इस लड्डू के लिए जो बेसन गूंथते हैं वो दूध से गूंदा जाता है, इसलिए इसका नाम दूध के लड्डू होता है। बहुत ही अमेजिंग लड्डू है, इसे बनाना तो बनता है क्योंकि भाई हमारा त्योहार है। आज दशहरे पे स्पेशल हम लड्डू बनाने वाले हैं। चलिए देखते हैं उसके लिए हमें चाहिए क्या। तो यहाँ देखिए, नॉर्मल हम जब लड्डू बनाते हैं तो हम क्या लेते हैं, सबसे पहले बेसन। तो बेसन तो मैंने लिया है, ग्राम्स में देखेंगे तो करीब 150 ग्राम है। कटोरी से मैं नाप के दिखा रही हूँ, नॉर्मल एक कोई मेजरिंग कप नहीं लीजिए, घर की कोई भी एक कटोरी ले लीजिए। मेरे पास एक बड़ी सी कटोरी है, वो मैंने पूरे भर की ले ली है। अब यहाँ देखिए, जो चीनी चाहिए ना इसकी चाशनी के लिए, वो कितनी चाहिए। वैसे चीनी थोड़ी ज़्यादा ही लीजिए तो चलेगा, बूंदी के लिए चीनी कम नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमें बनाने लड्डू, लड्डू जितने मॉइस्ट होंगे उतने ही अच्छे होंगे। तो पौनी कटोरी, जिस कटोरी से आपने बेसन लिया है उसी से पौनी कटोरी आप ले लीजिए चीनी। ग्राम्स में 150-200 ग्राम के आसपास चीनी भी चाहिए आपको, क्योंकि चीनी भारी होती है तो दिखने में कम लग रही है, वो करीब करीब 200 ग्राम चीनी है। आपको लगता होगा इसमें doodh laddoo का क्या मतलब, दूध तो दिख भी नहीं रहा। हाँ, दूध दिख नहीं रहा, लेकिन हम इस बेसन को ना पानी से नहीं गूंदेंगे, इसे दूध से गूंथेंगे, तभी तो ये डार्क कलर की बूंदी बनती है। अब हमें चाहिए दूध, क्योंकि हम इसे गूंदने वाले हैं दूध से। घर के इंग्रेडिएंट्स होते हैं, कोई ज़्यादा तामझाम नहीं होती है और हमें कोई झारा स्पेशल नहीं चाहिए जिससे हम अक्सर पूड़ी बनाते हैं, बस उसी से ही बनाने वाले हैं। यहाँ देखिए, मैंने उसी कटोरी से दूध भी ले लिया है और दिखाऊंगी कि कितना दूध इसके अंदर लगा है। धीरे धीरे दूध डालिए, पानी बिल्कुल ना डालिए, दूध से ही इसको गूंथ लीजिए। धीरे धीरे जब आप इसको गूंथेंगे ना तो बिल्कुल लम्प फ्री बनेगा बैटर, बहुत स्मूथ बनेगा और जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतनी ही बूंदी आपकी परफेक्ट बनेगी। बूंदी का परफेक्ट बनना बहुत ज़रूरी है। बनाना सभी को अच्छा लगता है, लेकिन कई बार बूंदी लंबी हो जाती है, कई बार बूंदी फ्लैट हो जाती है, कई बार बूंदी अजीब सी हो जाती है। ऐसा ना हो, मोती दाने जैसे बूंदी होनी चाहिए। तो उसके लिए हमें फ्लेम का ध्यान रखना है और बेसन की कंसिस्टेंसी का ध्यान रखना है। तो यहाँ देखिए, अभी मैंने बेसन को गूंथ लिया है, अभी मैं फेंट रही हूँ। थोड़ा दूध अभी बचा है, पर मुझे ऐसा लग रहा है अभी थोड़ा और दूध लगेगा। जब बेसन ये थोड़ा फूल जाता है ना तो हमें थोड़ा सा दूध और डालना पड़ेगा।
ये देखिए, लेकिन एक साथ आपको पहले से ही बहुत ज़्यादा डाल देंगे ना तो प्रॉब्लम आ सकती है। ये देखिए, मैं एक ही डायरेक्शन में बूंदी को इस तरीके से मिक्स कर रही हूँ। कोई कलर नहीं डालना है आपको, कोई हल्दी पाउडर नहीं डालना है, क्योंकि ये डार्क कलर के बनते हैं दूध की वजह से। देखिए मैं कितना धीरे धीरे एक एक चम्मच करके इसमें दूध डाल रही हूँ, फेंटती जा रही हूँ और दूध डालती जा रही हूँ। ये देखिए, इसकी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। मुश्किल से एक चम्मच दूध ये बचा है। अब हम इसे ढक लेते हैं, हो सकता है एक आध चम्मच फिर से हमें डालना पड़े। पहले बनाते हैं चाशनी। और हाँ, इसके लिए ना हमें मावा भी लगेगा। ये स्पेशल लड्डू हैं, मैंने आपको बताया था ना, लेकिन मावे के बदले आप दूसरा सब्स्टिट्यूट भी डाल सकते हो, वो मैं बाद में बताऊंगी।
बूंदी के लड्डू सुनकर हमें यही लगता है कि बूंदी के लड्डू का तो खास एक झारा होना चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है, नॉर्मल पूड़ी वाला झारा चाहिए। और मैंने आपको पहले बना के भी दिखाए हैं। अगर बारीक वाली बूंदी से बनाना है, वो हमारे पास झारा नहीं है, तब भी हमने एक जुगाड़ की है। वो सारी लिंक तो मैं नीचे दे ही दूंगी।
अब मैंने एक पैन में चीनी डाल दी और पानी डाल दिया। पानी भी हमें चीनी जितना ही डालना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी हमें नहीं बनानी है, चिपचिपी सी चाशनी बनानी है। थोड़ा सा केसर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ मैं। राजस्थान की बहुत सारी चीज़ें फेमस हैं, जैसे वहाँ की मावा कचौड़ी, वो भी मैंने वहीं पर ही देखी, बहुत पसंद आई। मैंने आपको रेसिपी दी है, उसकी लिंक मैं नीचे डाल दूँगी, आप बना सकते हैं। प्याज की कचौड़ी बहुत ही बढ़िया वहाँ की रेसिपी है, तो बनाइए और इन्जॉय कीजिए। ये देखिए, बातों बातों में हमारी चाशनी चिपचिपी हो गई है। चाशनी को हटा के हम एक तरफ रख देते हैं। अब देखिए 5-7 मिनट हो गए जब तक चाशनी बनी, बेसन भी थोड़ा सा फूल गया। जो बचा हुआ एक चम्मच था वही दूध, वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है, बिल्कुल परफेक्ट। जितना बेसन था लगभग उतना ही दूध लग चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी पर आप ध्यान दीजिए, ये बहुत ही परफेक्ट आपकी बूंदी बनेगी। मैं बार-बार आपको एक-एक छोटा-छोटा पॉइंट भी बताती हूँ, वो इसलिए कि आपकी भी रेसिपी बहुत बढ़िया बने। अब यहाँ पर हमने जो कढ़ाई रखी है ना, मैंने हलवाइयों वाली बड़ी कढ़ाई नहीं रखी है, क्योंकि हमारे पास गैस जो होते हैं ना, नॉर्मल से गैस होते हैं, तो उस पर हमें प्रॉपर उसमें आंच मिलनी चाहिए। अगर आंच परफेक्ट नहीं मिलेगी तो बूंदी ना फ्लैट फ्लैट बनेगी, तो परफेक्ट आंच होनी चाहिए, इसलिए मैंने छोटी कढ़ाई रखी है। आप इसे घी में बना सकते हो, लेकिन मैंने आज इसे रिफाइंड ऑयल में बनाया है। अब ये गरम तो हो गया है, मैंने चेक भी कर लिया है। अब यहाँ पर एक पिंच से भी कम थोड़ी सी आप मीठा सोडा डाल दीजिए, जिससे क्या होगा ना, बूंदी बहुत ही बढ़िया गोल गोल बनेगी और जूसी लड्डू बनेंगे ये।
चलिए अब चलते हैं हम इस बूंदी को बनाने के लिए। आपने देखा एक दाना जो मैंने बूंदी का डाला है ना, तल तल के वो देखो लाल हो गया है। तो बस यही तरीका है दूध वाली बूंदी बनाने का। अब मैंने जो झारा लिया है ना, उसकी ऊंचाई भी आप देख लीजिए, बहुत ऊंचा भी नहीं करना है, बहुत पास में भी नहीं करना है, और डाल के हमें घुमाना नहीं है, बस बेसन डाल के छोड़ देना है। अपने आप उसके ड्रॉप्स जो गिर रहे हैं ना, गोल गोल बिल्कुल बूंदी निकल रही है। अब यहाँ पर बूंदी को सेकना ज़्यादा है। हाँ, इस वाली बूंदी को डार्क कलर करना है, लाइट कलर की हमें बूंदी नहीं चाहिए। और एक बात, इस बूंदी को डार्क करेंगे तो हमारे लड्डू टाइट बनेंगे, तो यही तो बात है, तभी तो इसमें मावा डाल के इसे सॉफ्ट किया जाता है। तो आपको इसी तरीके से बनाना है। और जो ये झारा है ना, हम जब दूसरी बार डालेंगे ना, तो उस झारे को हमें बिल्कुल साफ करना है या वॉश करना है, या दो झारे रखिए, एक झारे को वॉश कीजिए, पोंछ लीजिए, फिर दूसरे झारे से आप बूंदी डाल दीजिए। ये देखिए, फिर से देखिए, बूंदी की ऊंचाई देख लीजिए, झारे की ऊंचाई देख लीजिए और बूंदी का नीचे शेप देख लीजिए। मैं दूसरी बार डाल रही हूँ उसमें करछी, क्योंकि काफ़ी सारी बूंदी एक साथ बन सकती है, लेकिन डायरेक्ट उस पर प्रेशर नहीं दे रही हूँ, बस ऊपर से डाल रही हूँ। जितनी भी आराम से वो गिर रही है ना, वो आराम से ड्रॉप्स गिरने दो। ये छोटे छोटे जो ट्रिक्स होते हैं ना, वही आप कहीं ध्यान नहीं देते हो तो आपकी बूंदी कई बार फ्लैट हो जाती है, कई बार डार्क हो जाती है, कई बार कोई प्रॉब्लम आती है। अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे बूंदी के कई सारे लड्डू मैंने आपको रेसिपी दी है, आपने प्यार भी बहुत ज़्यादा दिया है। नॉर्मल बूंदी भी बना सकते हो, अगर आप मावा नहीं डालना चाहें तो इसी बूंदी को नॉर्मल बूंदी बना लीजिए, बस चाशनी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रख लीजिए। तो ये जो नॉर्मल बूंदी हो जाएगी ना, ये राजस्थान की बढ़िया सी बूंदी हो जाएगी। कभी-कभी हमारे पास मावा नहीं होता ना, तो बूंदी बना लीजिए। ये देखिए, जैसे जैसे बूंदी तलती जा रही है, मैं चाशनी में डालती जा रही हूँ। और देखिए मैं छन्नी से निकाल रही हूँ, डार्क कलर की बूंदी उसी चाशनी में डलती जा रही है। सारी बूंदी को मैंने फ्राई कर लिया है। ये देखिए, ऑयल भी ज़्यादा नहीं लगता है और बढ़िया सी ये बूंदी फ्राई हो जाती है। जब मैंने घर में बनाया ना ये लड्डू पहले, जब मुझे परफेक्ट रेशो लगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगा, बिल्कुल जो वहाँ खाया था वैसा ही लड्डू लगा, तो मैंने सोचा ये रेसिपी तो आपको देनी चाहिए। चाहे आप दशहरे पे बनाएं, दिवाली पे बनाएं, करवा चौथ पे बनाएं, किस पे बनाएंगे मुझे ज़रूर बताइए। क्या आपने भी राजस्थान के पहले ये लड्डू खा के देखे हैं इस तरीके के डार्क कलर के? अगर हाँ तो मुझे ज़रूर बताइए, मैंने पहली बार खाए ये। अब उसी चाशनी के साथ हमने लड्डू को, बूंदी को उस कढ़ाई में डाल ही दिया है और स्लो गैस करके ढक के हमें रख देना है।
जिससे क्या होगा, वो चाशनी जो है ना धीरे धीरे उस बूंदी को ना अपना रस पिलाएगी और ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी। और बाकी की जो थोड़ी सॉफ्टनेस हमें चाहिए वो हम मावे से इसको कर देंगे। 2-3 मिनट के बाद हमने गैस को बंद कर दिया है। अब हम देख लेते हैं ये क्या हाल है इस बूंदी का। बहुत ही बढ़िया रसीली बूंदी बन चुकी है। इसे एक परात में निकाल लेते हैं। नॉर्मल जो लड्डू होता है उससे थोड़ी हार्ड है। अब हम डालेंगे इसमें मावा, हाथों से क्रश किया हुआ। मैंने तो अभी मावा घर में बनाया है तो मैंने बहुत ज़्यादा डार्क नहीं किया है। आप चाहें तो मावे को थोड़ा और पका सकते हैं। मुझे ज़्यादा रखने नहीं है तो मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। अगर आपको कहीं रखने हैं ज़्यादा इन लड्डुओं को तो थोड़ा सा मावे को और पका लीजिए। ये देखिए, इसमें पूरा मावा डाल दीजिए। ज़रूरत लगे इस वक्त बाय चांस आपको तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा चाशनी बना के फिर से इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें 1-2 चम्मच घी डाल दीजिए। पहले तो मैंने घी नहीं डाला था, रिफाइंड से बनाए थे। अब मैंने ऊपर से 2-3 चम्मच घी डाल दिया। अब इस लड्डुओं को बांधने की बारी आई। ड्राई फ्रूट मैं नहीं डाल रही हूँ, ऊपर से थोड़ी गार्निश कर दूंगी। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही लड्डू हमने वहाँ खाए थे, वही लड्डू मैं आपको खिलाऊंगी। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं आपके लिए बहुत सारी मेहनत करती हूँ, नई नई रेसिपी आपको देती हूँ। कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं।